Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. ये है lenovo का thinkpad laptop और इसका मॉडल नंबर है T480। आज हम इसमें SSD upgrade करेंगे, तो वीडियो में पूरा लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। सबसे पहले आप यहाँ से बैटरी को रिमूव करेंगे। ये आपका लॉक है और आप इसको आप पुश करेंगे तो आपकी ये बैटरी है, ईजिली आप यहाँ से बैटरी को रिमूव कर सकते हैं। Then आपको यहाँ पे स्क्रूज़ मिल जाएंगे। मैंने ऑलरेडी स्क्रूज़ ओपन किया हुआ किया हुआ है, यहाँ से ओपन कर लिए। जस्ट आप इसको पुश करके ईजिली यहाँ से आप इसको रिमूव कर लेंगे। आ, सबसे पहले मैं बात करूँगा, यहाँ पे आपको दो बैटरी देखने को मिल जाती है। एक आपकी आ, एक बैटरी यहाँ पे लगेगी, then एक आपकी बैटरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जो कि यहाँ से आपको अनप्लग करना है। आप बिना अनप्लग करे आप किसी भी पार्ट को टच मत करिएगा, शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पे बैटरी ऑलरेडी लगी हुई है। तो आप यहाँ से बैटरी को ईजिली यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। आपका यहाँ से बैटरी रिमूव हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात है, इसमें आपको यहाँ पे दो बैटरी का सपोर्ट मिल जाता है। हाँ, एक बैटरी आपकी यहाँ पे आएगी और एक बैटरी आपको यहाँ मिल जाती है। हाँ, then हम बात करते हैं, यहाँ पे आपको दो रैम का अपग्रेडेशन का ऑप्शन मिल जाता है। हाँ, यहाँ पे डी डी आर फोर आप maximum thirty two G B तक एक्सपेंडेबल कर सकते हैं। मैंने अभी यहाँ पे सिर्फ एट जी बी की ही सिंगल रैम लगाई हुई है। अगर आप upgrade करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से थर्टी टू जी बी तक आप रैम को upgrade कर सकते हैं। Then मैंने यहाँ पे SSD लगाई हुई है, जो कि सिर्फ two fifty six G B की SSD है। यहाँ पे ऑलरेडी हार्ड डिस्क लगी हुई थी, तो मैंने यहाँ पे SSD upgrade कर दी है, जो कि है टू फिफ्टी सिक्स जी बी की। यहाँ पे आपको वाईफाई का मिल जाता है। एक स्लॉट यहाँ पे है जो कि ये एम टू साटा SSD का है। तो मैंने एक SSD लाई हुई है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपकी एम टू साटा SSD है, ये एन वी एम ई है। आ, ये आपकी पाँच सौ बारह जी बी की SSD है। अब हम इसको आ, इस आ, चेक करेंगे कि इसमें सपोर्ट करती है कि नहीं करती है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये इनका और इसका स्लॉट बिल्कुल मैच कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका स्लॉट मैच हो रहा है, बट यहाँ पे ये फिट नहीं हो रही है। आ, मैंने इसको आ, थोड़ा सा अटैच करके लैपटॉप भी ओपन किया था, बट मेरा यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये SSD आप में सपोर्ट नहीं करेगी। आ, इसके लिए आपको M two SATA SSD लेनी पड़ेगी, अदरवाइज़ ये नहीं चल सकती है। आ, अगर आप इसमें नॉर्मल SSD लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट तो यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क ही मिलेगी। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक साटा की SSD purchase करनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने यहाँ पे 2.5 इंच की साटा SSD लगाई हुई है, जो कि टू फिफ्टी सिक्स जी बी है। आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आपको जितनी भी SSD upgrade करनी है स्टोरेज के हिसाब से, आप यहाँ पे easily one T B, two T B तक मैक्स सपोर्टेड है। आप यहाँ से टू टी बी तक, वन टी बी तक SSD upgrade कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसका सेकंड ऑप्शन यही है कि आपको एम टू साटा SSD लेनी पड़ेगी, ना कि ना, और इसमें पी सी आई वाली SSD भी नहीं चल रही है। और इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं एन वी एम ई यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रही है। आपको यहाँ पे M two SATA SSD use करनी पड़ेगी।
जो कि यहाँ पे आपको वाईफाई वाला स्लॉट मिलता है। यहाँ पे आप सेम वाईफाई के स्लॉट के SSD आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आप M two SATA S S D लीजिएगा, अदरवाइज़ आप ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो आपको वहाँ भी मिल जाएगी ये वाली SSD, जो कि ये यहाँ पे फिट नहीं है। आपका स्लॉट मैच है बट ये फिट नहीं हो रही है, तो आप यहाँ से अपना M two SATA S S D purchase करके लीजिएगा। आ, बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे टेक से रिलेटेड मेरे चैनल पे वीडियोस आती रहती है।